Hello guys, welcome back to my channel. और गाइस Tiger 3 का ट्रेलर आ गया है। तो guys Tiger 3 movie spy universe announce करने के बाद दूसरी मूवी होगी और पहली मूवी थी pathaan. ट्रेलर के पहले टीजर आया था और टीजर में बहुत ज़्यादा एक्शन दिखाया गया था और ये बताया गया था कि टाइगर को देश में गद्दार घोषित कर दिया गया है। और ट्रेलर में मूवी की स्टोरी बताई गई है कि मूवी की स्टोरी क्या-क्या हो सकती है। तो गाइस टाइगर इस बार देश के लिए नहीं बल्कि अपनी पर्सनल लाइफ के लिए लड़ेंगे, अपने परिवार के लिए लड़ेंगे, क्योंकि इस बार लड़ाई देश की नहीं है बल्कि पर्सनल है। और गाइस लड़ाई बहुत ही ज़्यादा पर्सनल है क्योंकि इस बार का विलेन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। और गाइस इस बार विलेन रोल प्ले किया है Emran Hashmi ने और उनको टीजर में भी नहीं दिखाया गया था और किसी भी पोस्टर में भी नहीं दिखाया गया था। ट्रेलर में भी वो 3 सेकंड के लिए ही दिख रहे हैं। तो गाइस ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। लेकिन गाइस ट्रेलर को उन्हीं ने ही नरेट किया है, बैकग्राउंड में उनकी आवाज़ आती है और बैकग्राउंड में उन्होंने अपनी पास्ट स्टोरी बताई है कि टाइगर की वजह से उनकी फैमिली खत्म हो गई थी, इसलिए वो टाइगर से बदला लेना चाहते हैं, टाइगर की फैमिली को खत्म करना चाहते हैं। और उन्होंने टाइगर को ऑप्शन दिया है या तो देश या तो फैमिली। तो टाइगर ने अपनी फैमिली चुनी है, वो अपनी फैमिली को बचाएंगे इस बार। गाइस ट्रेलर में बहुत ही खतरनाक एक्शन है, Salman Khan भी एक्शन कर रहे हैं और Kaitrina Kaif भी एक्शन करती हुई दिख रही हैं। और गाइस Kaitrina Kaif की चादर वाली फाइटिंग सीन बहुत ज़्यादा अच्छी लगी और उसने सभी का ध्यान खींचा है। और गाइस ट्रेलर में टाइगर किसी को फोन करके हेल्प मांगते हैं, तो गाइस यहाँ पे Salman Khan pathaan को फोन करके बुला रहे हैं अपनी हेल्प करने के लिए। और गाइस हम सभी को पता है कि Tiger 3 में pathaan भी कैमियो करेंगे और गाइस उनका कैमियो थोड़ा बड़ा होने वाला है, कम से कम 15 मिनट का कैमियो होगा और Salman Khan और शाहरुख खान उसमें बहुत खतरनाक फाइटिंग करेंगे। और गाइस देखना ये होगा कि Kaitrina Kaif दीपिका पादुकोण को भी बुलाती है इस मूवी में अपनी मदद करने के लिए या नहीं। और गाइस मेजर यानी ऋतिक रोशन भी आ सकते हैं, लेकिन बहुत कम चांस है। तो गाइस Emran Hashmi बहुत ज़्यादा टक्कर देंगे Salman Khan को और शाहरुख खान को, क्योंकि गाइस ये लड़ाई दिमाग की होगी ना कि हाथ की होगी। और गाइस हाथ की लड़ाई में pathaan और टाइगर दोनों एक्सपर्ट है, लेकिन दिमाग की लड़ाई है तो गाइस बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी दोनों को। और गाइस हम सभी चाहते हैं कि इस मूवी के विलेन बहुत ज़्यादा खतरनाक हो, तो गाइस यहाँ पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगी कि Emran Hashmi को बहुत ज़्यादा खतरनाक विलेन दिखाया गया है। तो गाइस जिस तरह से जिम यानी जॉन अब्राहम खाई से गिर गए, तो गाइस खाई से गिरे हुए लोग कभी भी मरते नहीं है। ये चीज़ याद रखो कि जॉन अब्राहम फिर से आएंगे किसी न किसी मूवी में। और गाइस मुझे लगता है कि Tiger 3 में भी Emran Hashmi को मारा नहीं जाएगा, वो भी गायब हो जाएंगे। और उसके बाद ये जितने भी स्पाई यूनिवर्स के विलन है वो एक साथ किसी न किसी मूवी में दिखेंगे। तो गाइस वो मूवी बहुत ज़्यादा धमाकेदार होगी। तो गाइस ये समझ लो कि स्पाई यूनिवर्स का जो लेवल है वो डे बाई डे बढ़ता ही जा रहा है। Tiger 3 के बाद टाइगर वर्सेस pathaan मूवी आएगी और उसमें टाइगर और pathaan एक दूसरे से लड़ेंगे। जिस जिस तरह से कैप्टन अमेरिका की सिविल war में दिखाया गया था कि टोनी स्टार्क और कैप्टन अमेरिका लड़ रहे थे आपस में। मूवी का ट्रेलर बहुत ज़्यादा अच्छा है। और गाइस एक्शन की तो बात ना करो, बहुत नए नए तरह के एक्शन सीन्स देखने को मिले हैं। इस मूवी की जो लोकेशन है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी लोकेशन पे शूट हुई है मूवी। तो गाइस ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। तो गाइस आप ये समझ सकते हो कि यशराज फिल्म्स ने मार्वल की तरह स्पाई यूनिवर्स बनाया है और वो spy universe day by day बढ़ता ही जा रहा है। तो गाइस आप ये समझ लो कि अब इंडिया में मार्वल की टक्कर का कोई आ गया। और गाइस मार्वल की मूवी भी मैं देख रहा हूँ पोस्टपोन होने लगी है इंडियन मूवी को देख के। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।